वेलकम दोस्तों, आज ये वीडियो में जानने वाले हैं सेंसर के चेकिंग के बारे में। जैसा कि हम लोग जानते हैं, सेंसर जो है एक इम्पोर्टेंट पार्ट्स है, कंपोनेंट है इलेक्ट्रॉनिक है, जो पीसीबी को, एसी को ऑटोमेटिक तरीके से रन कराता है। ये सेंसर जो रहता है, इन्वर्टर एसी हो गया, स्प्लिट हो गया, डीएक्स हो गया, सेंट्रल हो गया, सभी एसी में ये जो सेंसर आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सेंसर का कार्य क्या है, कैसे चेक करते हैं, सही है ख़राब है, ये कितना टेम्परेचर पे कितना ओम्स रेजिस्टेंस शो करता है और कितना टेम्परेचर पे क्या इफेक्ट होता है, ये वीडियो में इसी के बारे में जानने वाले हैं। तो आप देख सकते रहेंगे हमारे पास एक सेंसर है और थर्मामीटर है और डिजिटल मीटर है। तो अभी हम इसे चेक करेंगे, आपको दिखाएंगे कितना टेम्परेचर पे रेजिस्टेंस इसका कितना रहता है, कितना बढ़ता है और कितना घटता है पानी ठंडा करने पे और गर्म करने पे। तो हमारे पास देख सकते रहेंगे यहाँ पर एक डिजिटल मीटर है, इसे हम 2000 के ओम्स पर रखेंगे या फिर टू के टू हंड्रेड के जो भी आपके रहता है रेजिस्टेंस जो किलो ओम्स रहता है उस पर रख करके इसे हमें चेक करना है। तो आप देख सकते रहेंगे यहाँ पर इसे हम नॉर्मली चेक कर रहे हैं। नॉर्मल जैसे कि सेंसर का वायर इसे काट लिया गया है क्योंकि इसमें तो कनेक्टर रहता था, थिम्बल थे कनेक्टर, तो वहाँ पर प्रॉपर सही तरीके से नहीं लगा पाते, तो इसलिए हमने काट लिया है जिससे हम आपको अच्छी तरह से प्रैक्टिकली दिखा पाएँ। तो आप देख सकते हैं ये जो सेंसर है ये पाइप सेंसर है, क्योंकि ये मेटल का रहता है, मेटल का है तो आप पाइप सेंसर लगा सकते रहेंगे। तो इसका टेम्परेचर देख सकते रहेंगे कितना अभी आपको शो करता है रेजिस्टेंस। अभी देख सकते रहेंगे एट ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा था और गर्म पानी में हमने डाला है तो गर्म पानी का टेम्परेचर देख सकते रहेंगे थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स देख सकते रहेंगे, thirty seven degree temperature near by show कर रहा है। वो टाइम में रेजिस्टेंस भी दे सकते रहेंगे सिक्स हो गया, पहले ज़्यादा था एट था, एट से अभी सिक्स हो गया, अभी फाइव हो गया। थर्टी एट पानी का टेम्परेचर है, thirty eight point five centigrade temperature है। वो टाइम में जो है फाइव ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है। तो थर्टी एट डिग्री जो है पानी का टेम्परेचर सेंसर था, पानी का जो टेम्परेचर था यानी कि गर्म था, यानी कि आप समझ सकते रहेंगे सीधी सी बात, आ, सेंसर को गर्म करने पे उसका वैल्यू जो रहता है वो कम होता है। जैसा कि आपने देखा जो नॉर्मल टेम्परेचर था ट्वेंटी सेवन के आसपास में एम्बिएंट जो सराउंडिंग टेम्परेचर रहता था, तो नॉर्मल टेम्परेचर ट्वेंटी सेवन था, वो टाइम पे रेजिस्टेंस इसका एट ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा था।
हमने क्या किया, इसे गर्म किया, गर्म किया 38 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे गर्म किया तो टाइम इसका वैल्यू 5 हो गया। तो अभी हम इसको ठंडा करते हैं, गर्म करने पे वैल्यू इसका घटा है, अभी ठंडा पानी है, देख सकते रहेंगे चिल वाटर है, ठंडा पानी है, इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू देख सकते रहेंगे बढ़ना चालू हो गया। तो कितना ठंडा टेम्परेचर है ये भी हम आपको दिखाएंगे। तो आप देख सकते रहेंगे 18 डिग्री टेम्परेचर से 17, 15 और भी डाउन होते जाएगा, देख सकते रहेंगे 14, 13। तो अभी देख सकते रहेंगे कितना टेम्परेचर पे कितना रेजिस्टेंस आ रहा है, बारह, बारह डिग्री सेंटीग्रेड जो है थर्मामीटर में पानी का टेम्परेचर शो कर रहा है। 12 डिग्री टेम्परेचर पे जो रेजिस्टेंस का वैल्यू जो है, सेंसर का वैल्यू है 15 ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है, 15 ओम्स शो कर रहा है। आप देख सकते रहेंगे 12.2 है, वो टाइम में पंद्रह, सोलह, सोलह ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है। तो इस तरह से कम और ज़्यादा होना चाहिए, इस तरह से कम और ज़्यादा हो रहा है तो कंडीशन में सही माना जाएगा। अगर ये इस तरह से नहीं कम या ज़्यादा रेजिस्टेंस का वैल्यू नहीं हो रहा है तो टाइम में इस तरह से सही नहीं माना जाएगा और जो टेम्परेचर जो रहता है मेंटेन प्रॉपर सही नहीं हो पाएगा। और ऐसे ही जो है स्टार्ट होने में टाइम लग सकता रहेगा, जैसे कंप्रेसर जो रहता है उसे स्टार्ट करने में टाइम लग सकता रहेगा या फिर स्टार्ट ही नहीं होगा कोई कंडीशन में। वैसे कुछ इस तरह से इसे हम चेक कर सकते रहेंगे। बट ये जो पाइप टेम्परेचर सेंसर है ये जो है एसी को स्टार्ट न कर नहीं करता है, ये जो आइस आता है उसके लिए रहता है, डिफ्रॉस्ट करने के लिए रहता है। जो पाइप टेम्परेचर सेंसर रहता है उसके लिए यूज़ किया जाता है ये। आ, जो रूम टेम्परेचर सेंसर रहता है वो भी हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो अभी देख सकते रहेंगे पानी वापस हमने इसे गर्म करना है, अभी वापस हम गर्म कर रहे हैं तो आप देख सकते रहेंगे thirty six point seven temperature है, तो टाइम में देख सकते रहेंगे इसका वैल्यू घट रहा है, रेजिस्टेंस देख सकते रहेंगे घट रहा है। पहले हमने ठंडा पा-, पहले गर्म किया था तो टाइम में हमारा घटा था, 5 डिग्री तक आया था, क्योंकि वो टाइम में 38 डिग्री टेम्परेचर था। अभी जो इसका टेम्परेचर देख सकते रहेंगे 37 है, 37 है तो कंडीशन में भी 6 ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है। पहले 5 हुआ था क्योंकि उसका टेम्परेचर ज़्यादा था, गर्म था तो ज़्यादा था। तो बेसिक कुछ इस तरह से ऐसा चेक कर सकते रहेंगे। या फिर कई बार हम साइट पे जाते हैं, गर्म पानी या ठंडा नहीं रहता है, उससे हम क्या कर सकते रहेंगे, जो थम-, ये त-, सेंसर रहता है उसे हम हाथ से पकड़ करके गर्म कर सकते रहेंगे। अ, उसके लिए देख सकते हैं अभी रूम टेम्परेचर है, वो भी हम तरीका बताएंगे किस तरह से कर सकते रहेंगे। बट हम एग्जांपल आपको दिखा रहे हैं कितना टेम्परेचर पर कितना ओम्स रेजिस्टेंस शो करेगा। ये जो देख सकते रहेंगे ये जो है रूम टेम्परेचर सेंसर है। आप देख सकते रहेंगे रूम टेम्परेचर सेंसर है। पहले हमारा जो पा-, जो सेंसर था उसका वायर काटा था, जिससे हम आसानी से लगा, जो, जो कंटिन्यूटी पे वायर जो रहता है, लीड रहता है, उस पर हमने लगा दिया था।
बट यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्टर है, क्योंकि ये अच्छा है, वापस वापस हमें यूज करना है, तो इसमें हम थोड़ा एडजस्ट करके आपको दिखाते हैं कितना शायद लूज हो सकता रहेगा, इसमें करेक्ट नहीं मिलेगा। बट आप ये चीज़ माइंड में रख लें, कोई सा भी नॉर्मल सेंसर जो रहेगा एसी में यूज होता है। ये सेंसर जो है इसका नॉर्मल टेम्परेचर जो है कम ज़्यादा होता है, तो टाइम में इसका वैल्यू जो रहता है कम और ज़्यादा होता रहेगा, बढ़ घटेगा और बढ़ेगा। बेसिक टेस्टिंग करने का तरीका रहता है। तो हमने इसके पहले पाइप टेम्परेचर जो आता था, जो पाइप टेम्परेचर सेंसर था, उससे हमने चेक किया। उसका काम जो रहता है बेसिक, जो एग्जांपल पाइप जो आइस ज़्यादा आ रहा है, माइनस में आइस आता है, तो टाइम उसका वैल्यू जो बढ़ता है, और फिर वो टाइम में क्या होता है, पीसीबी को डिमांड जाता है और कंप्रेसर को ऑफ कराता है, बंद कराता है। और ये जो है रूम टेम्परेचर सेंसर रहता है, यहाँ पर भी देख सकते हैं अभी कनेक्ट कर लिया गया है। तो इसको नॉर्मल ट्वेंटी एट और कितना भी सेंसर है, देख सकते ट्वेंटी सेवन है। रूम टेम्परेचर जो है ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन पे देख सकते रहेंगे फोर ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है सेंसर का। अभी से गर्म करते हैं तो कितना रेजिस्टेंस वैल्यू होता है, तो आप देख सकते रहेंगे गर्म करने पे ये कम हो रहा है, अब देख सकते रहेंगे तीन हो गया। नियर बाई ये इसका ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, ये जो है तीन हो गया है। और क्योंकि ये थर्टी ट्वेंटी सेवन था, twenty seven normal temperature AC का जो रहता है, एयर फ्लो जो रहता है नॉर्मल हमारा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव या फिर twenty two in near by रहता है। तो अभी ट्वेंटी सेवन, ये पानी का टेम्परेचर भी शायद में भी कम हो गया है, पहले थर्टी एट तक गया था, क्योंकि हमने इसको थोड़ा टाइम लगाया है, हमें नियर बाई दस पंद्रह मिनट के आसपास हो गया है पानी को, इसका टेम्परेचर भी कम हो गया है। पानी का टेम्परेचर बोले तो इसका near by thirty degree centigrade के आसपास हो गया रहेगा, तो टाइम में भी बढ़ा है। अभी से हम ठंडा करते हैं, देख सकते रहेंगे ये जो है थ्री ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है, गर्म किया गया है। तो वापस हम पानी का टेम्परेचर दिखाते हैं कितना पानी का टेम्परेचर है, तो हिसाब से हम आपको दिखाएंगे आगे इसमें कितना चिल्ड होता है, कितना टेम्परेचर बढ़ता है। तो आप देख सकते रहेंगे इसे ठंडा कर रहे हैं तो वापस इसका टेम्परेचर देख सकते रहेंगे, रेजिस्टेंस जो है बढ़ रहा है। आप देख सकते रहेंगे ठंडा <clears throat> ठंडा होने पे इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू जो है बढ़ रहा है। देख सकते हैं पहले गर्म किया था थ्री तक आया था, अभी वापस से जा रहा है ऊपर जा रहा है, यानी सात हो रहा है। नॉर्मल जो रहता है ट्वेंटी फाइव रूम टेम्परेचर है, तो कंडीशन में इसका स्टैंडर्ड जो रहता है ट्वेंटी टेन के ओम्स रेजिस्टेंस शो करना चाहिए जो रूम टेम्परेचर रहता है, क्योंकि ये टेन के ओम का रेजिस्टेंस आता है। तो नॉर्मल डिफ़ॉल्ट जो सेट रहता है इसका ट्वेंटी रूम टेम्परेचर रहेगा, तो टाइम में इसका ट्वेंटी टेन के ओम्स रेजिस्टेंस शो करेगा। बट यहाँ पर जो है अभी पानी का टेम्परेचर जो है ठंडा है, ठंडा है, ज़्यादा उस हिसाब से नॉर्मल है, शायद यहाँ पर थर्मोमीटर नहीं दिख पा रहा है कितना है। नियर बाई पहले हमने दिखाया था आपको, इसमें तो बारह डिग्री टेम्परेचर था और यहाँ पर थोड़ा बढ़ गया रहेगा, मे बी ट्वेंटी मे बी पंद्रह के आसपास हो गया रहेगा, पंद्रह टेम्परेचर हो गया रहेगा। तो टाइम में आप देख सकते रहेंगे सेवन हो रहा है, सेवन टेम्परेचर यहाँ पर शो कर रहा है। यही जैसे कि हमारा ट्वेंटी फाइव डिग्री टेम्परेचर आएगा तो ये जो सेवन के ओम्स रेजिस्टेंस शो कर रहा है ये हमारा हो जाएगा टेन के ओम, टेन के या नाइन के ओम्स रेजिस्टेंस शो करेगा। तो बेसिक कोई सा भी रेजिस्टेंस है, आप देख सकते हैं तेरह डिग्री है, हमने पंद्रह बताया था, तेरह डिग्री टेम्परेचर है। ये जो पच्चीस के आसपास में आएगा तो टेन के हो जाएगा, नॉर्मल टेम्परेचर हो जाएगा। तो बेसिक कुछ इस तरह से सेंसर जो रहता है चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं सही है या ख़राब है। तो आशा करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन मिला रहेगा। इसी तरह से और जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने में जो बेल आता है आ नोटिफिकेशन आता है उसे ऑन जरूर करें। ये वीडियो हमारा दिखाने का मकसद यही था जो नए टेंशन लें वो लोग जान सके कितना टेम्परेचर पर कितना प्रेशर होता है। तो ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, कोई जानकारी मिला या नहीं मिला, आगे क्या चीज़ के बारे में और जानना सीखना चाहेंगे। तो अगर आप सेंसर या फिर मीटर या कोई सा भी स्पेयर पार्ट्स टूल्स खरीदना चाहते हैं ऑनलाइन तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, विजिट करके आप बाई कर सकते रहेंगे। बहुत से पार्ट्स का ऑफर चल रहा है, इसका फ़ायदा ले सकते रहेंगे। और ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, कोई जानकारी मिला या नहीं मिला। आ, ये वीडियो थोड़ा लंबा हो, हो गया है, बट हमने कोशिश की है दिखाने के लिए, एग्जांपल के लिए। ये वीडियो हमारा एक मिनट में ही बता सकते थे, जो नॉर्मली थोड़ा कैसे किस तरह से चेक करते हैं, कम ज़्यादा टेम्परेचर होता है। तो आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.